Lecture-2 है हमारा सी लैंग्वेज पे। तो आज का जो टॉपिक है वो है लैंग्वेज ट्रांसलेटर। तो जैसा कि हमने बात की थी कि हमारा जो प्रोग्राम है, जो हमारा कंप्यूटर है, वो सिर्फ और सिर्फ समझता है मशीन लैंग्वेज को, उसको कोई और लैंग्वेज समझ नहीं आती, चाहे वो हाई लेवल लैंग्वेज हो चाहे वो असेंबली लैंग्वेज हो। हमें उन कोड को जो कि उन लैंग्वेजेस में लिखे हैं उसको ट्रांसलेट करना पड़ता है हमारे कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में। कोई भी हाई लेवल लैंग्वेज हो, कोई भी असेंबली लैंग्वेज हो, हमें उसे कन्वर्ट करना पड़ता है मशीन लैंग्वेज में। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे आप उर्दू बोलते हो या इंग्लिश बोलते हो, आपको चाइनीज़ की समझ नहीं आती। अब आपके सामने वाला बंदा चाइनीज़ बोलता है और आप उसको कैसे अंडरस्टैंड करोगे? आप ना आपको चाइनीज़ की समझ आती है, ना चाइनीज़ को आपकी उर्दू की समझ आती है। तो आप क्या करते हो, एक तीसरा बंदा हायर करते हो जिसको चाइनीज़ भी आती है, जिसको उर्दू भी आती है। वो क्या करेगा, आपकी उर्दू को ट्रांसलेट करेगा चाइनीज़ में और सिखाएगा उसको, चाइनीज़ बंदे को बताएगा कि आपने उसको क्या कहा है। और साथ ही साथ वो क्या करेगा कि चाइनीज़ को ट्रांसलेट करेगा उर्दू में और उर्दू में आपको बताएगा कि चाइनीज़ आपसे क्या कहना चाहता है। इसी तरह ट्रांसलेटर्स होते हैं। ये एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि ट्रांसलेट करता है हाई लेवल के जो कोड हैं उनको मशीन लैंग्वेज में, ताकि हमारा कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर सके। जब हम उन कोड को लिखते हैं तो हम लोग अपनी लैंग्वेज में लिखते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज में लिखते हैं, जो हमें पढ़ना समझना आसान है और हम लोग उस ईज़ पे रहते हुए वो कोड लिख देते हैं। देन ट्रांसलेटर्स क्या करते हैं, मशीन अंडरस्टैंडेबल बनाने के लिए हमारे सोर्स कोड को, हमारे प्रोग्राम को ट्रांसलेट करते जाते हैं मशीन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में, जो कि मशीन लैंग्वेज है। तो जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर है वो क्या करेगा, वो हमारे कोड को ट्रांसलेट कर देगा हाई लेवल से लो लेवल लैंग्वेज में, और लो लेवल भी वो जो कि मशीन लैंग्वेज है। तो computer understand only instructions written in machine language, ये हम बात कर चुके हैं कि हमारा प्रोग्राम, हमारा कंप्यूटर जो है वो सिर्फ अंडरस्टैंड करेगा, हमारा सिस्टम अंडरस्टैंड करेगा सिर्फ मशीन लैंग्वेज को, उसके अलावा वो कोई लैंग्वेज नहीं समझता। लेकिन हमारे लिए मुश्किल है कि हम मशीन लैंग्वेज को समझें, इसलिए हम कोड हाई लेवल पे लिख लेते हैं, उसके बाद हम उसको ट्रांसलेट करवा के अपने सिस्टम को बता देते हैं कि तुम्हारे लिए ये वाला कोड है, और वो मशीन लैंग्वेज के थ्रू उस कोड को पढ़ लेता है, समझ लेता है और वो फंक्शंस परफॉर्म कर लेता है। तो जी इस क्वेश्चन का आंसर कि हमें ट्रांसलेटर्स की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसी की डेफिनेशन के अंदर है कि हाई लेवल लैंग्वेज को कंप्यूटर अंडरस्टैंड नहीं कर सकता और मशीन लैंग्वेज हमारे लिए सीखना मुश्किल है, तो हमें एक ऐसा मीडियम चाहिए, कोई सेंटर वाला बंदा चाहिए जो हमारी लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर दे कंप्यूटर की लैंग्वेज में, और कंप्यूटर की लैंग्वेज जो है कंप्यूटर को समझ आती है और वो हमारा काम जो है वो कर लेगा। ठीक हो गया। आगे है जी, hence the need of language translators arises, ये क्वेश्चन हो गया। Language translator translate the source code written in high level language to machine language, ये बात भी हो गई कि ट्रांसलेटर क्या करता है, सोर्स कोड को हाई लेवल से मशीन लेवल पे कन्वर्ट करेगा मशीन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में। ये एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहलाता है। ये कोई हार्डवेयर का टूल नहीं है, ये एक सॉफ्टवेयर है जो हमारी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है मशीन लैंग्वेज में, और हर लैंग्वेज का अपना एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर होता है।
जैसे सी का भी अपना एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, जिसको हम कंपाइलर कहते हैं। तो लैंग्वेज ट्रांसलेटर के टाइप कितने हैं? तो तीन मेन टाइप्स हैं, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असम्बलर। काम तीनों का क्या है कि हाई लेवल के कोड को या असेंबली के कोड को कन्वर्ट करना मशीन अंडरस्टैंडेबल फॉर्म में। तो कंपाइलर को पहले देखते हैं। कंपाइलर क्या करता है? जो हाई लेवल का कोड है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा सारे के सारे को। यानी कि अगर आपने उसको दस लाइंस दी हैं तो वो दस की दस लाइन को एक ही टाइम पे कंपाइल करता है, ट्रांसलेट करता है और एट the end आपको बता देता है कि मैंने आपका कोड जो है वो ट्रांसलेट कर दिया है, कोई एरर आया है या एरर नहीं आया। तो ये क्या करेगा, पूरे के पूरे कोड को ट्रांसलेट करने के बाद एट the end आपको बताएगा कि कोड जो है वो कंपाइल हो गया है, ट्रांसलेट हो गया है। ये क्या करता है, ये बनाता है जी ऑब्जेक्ट फाइल। वो वाला कोड जो हम लोगों ने हाई लेवल में लिखा था उसको सोर्स कोड कहते हैं। और कंपाइलर उसको ट्रांसलेट करने के बाद एक एग्जी फाइल जनरेट करता है डॉट एग्जी के नेम से, डॉट एग्जी एक्सटेंशन से, जो कहलाती है ऑब्जेक्ट फाइल या ऑब्जेक्ट कोड। अगर हमारे कोड में कोई एरर नहीं है, सोर्स कोड की बात है कि अगर सोर्स कोड में कोई एरर नहीं है तो हमारा जो कोड है वो सक्सेसफुली ट्रांसलेट हो जाएगा। लेकिन अगर कोई एरर आ जाता है तो चूंकि ये कंपाइलर है, ये सारा कंपाइल करने के बाद एंड पे आपके को कहेगा कि कंपाइल जो है, कंपाइलेशन सक्सेसफुल नहीं है, आप जाके इस एरर को रिमूव करो। आप फिर उस एरर को रिमूव करोगे और उसके बाद फिर कंपाइल करोगे और उसके बाद अगर कंपाइलेशन में एरर ना आया तो कंपाइल हो जाएगा। एक बहुत बड़ा एडवांटेज इसका ये है कि अगर एक दफ़ा आपने उसको कंपाइल कर लिया है तो आप उसको किसी भी टाइम पे एग्जीक्यूट कर सकते हो, बार बार उसकी ट्रांसलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब जी इंटरप्रेटर क्या करता है, इंटरप्रेटर जो है वो हमारा हर स्टेटमेंट को पहले ट्रांसलेट करता है, उसके बाद उसको एग्जीक्यूट करता है, उसके बाद अगली स्टेटमेंट की बारी आती है। लाइक अगर आपने लिखा हुआ है कि प्रिंट ऑफ हेलो और उसके बाद लिखा है प्रिंट ऑफ हेलो वर्ल्ड, तो पहले प्रिंट ऑफ हेलो को वो ट्रांसलेट करेगा मशीन लैंग्वेज में, उसके बाद उसको एग्जीक्यूट कर, करेगा और उसके बाद नेक्स्ट लाइन को ट्रांसलेट करेगा और फिर उसको एग्जीक्यूट करेगा। तो ये क्या करता है कि लाइन बाय लाइन आपको जो है एग्जीक्यूशन देता है, ट्रांसलेशन देता है, एग्जीक्यूशन नहीं ट्रांसलेशन देता है। उसकी लाइन बाय लाइन जो है ट्रांसलेशन होती है। नेक्स्ट स्टेटमेंट के एग्जीक्यूट होने से पहले पहले वो हर स्टेटमेंट को क्या करेगा, ट्रांसलेट करेगा। और अगर जिस लाइन पे भी एरर आएंगे उसी लाइन पे उसी टाइम पे वो अपनी इंटरप्रिटेशन टर्मिनेट कर देगा, ट्रांसलेशन छोड़ देगा और कहेगा कि यहाँ पे एरर आ गया है, इसको रिमूव कर लो। तो असम्बलर से पहले पहले जो दो हैं, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, ये दोनों हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं। असम्बलर क्या करता है, असम्बलर हमारी असेंबली लैंग्वेज का जो कोड है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। असम्बलर का मेन काम यही है कि जो असेंबली का सोर्स कोड है, क्योंकि असेंबली डायरेक्टली हमारा सिस्टम अंडरस्टैंड नहीं कर सकता क्योंकि उसमें हमने सिंबल्स यूज़ किए होते हैं, बाइनरी यूज़ नहीं की होती। तो असम्बलर का काम है कि वो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करे ताकि हमारा जो सिस्टम है वो इस कोड को समझ सके।
कंपाइलर और इंटरप्रेटर का डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये कैसे काम करते हैं, इनका दोनों का डिफरेंस क्या है। तो कंपाइलर की हमने बात की कि ये सारे के सारे कंप्लीट सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करता है, जबकि interpreter line by line statement को ट्रांसलेट करता है। Compiler dot exe file generate करता है, interpreter dot exe file generate नहीं करता। चूँकि इसकी एग्जीक्यूशन एज ए होल होती है, लाइक हम लोग इसको ट्रांसलेशन पूरे के पूरे कोड को एज ए होल करता है, इसकी एग्जीक्यूशन फास्ट है, लेकिन interpreter line by line translation करता है, इसकी एग्जीक्यूशन स्लो है। लेकिन कंपाइलर का एक ड्रॉबैक ये है कि ये सारे के सारे कोड को पहले ट्रांसलेट करेगा, एट the end जाके कंपाइलेशन में अगर एरर आ गया है तो वहाँ कंपाइलेशन रोक के कहेगा कि जी एरर आ गया है, अब इसके एरर को रिमूव कर लो। तो वहाँ पे सारी बैक ट्रैकिंग करके आपको एरर ढूंढना पड़ता है, तो यहाँ पे एरर फाइंड करना मुश्किल है। जबकि इंटरप्रेटर क्या करता है कि लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन करता है, जिस लाइन पे भी एरर आएगा वो उसी लाइन पे रुक जाएगा और कहेगा कि यहाँ एरर है, इस एरर को रिमूव कर लो। लेकिन मसला क्या है कि जो कंपाइलर है ये मोस्ट जो लैंग्वेजेस हैं हमारी वो यूज़ करती हैं, इंटरप्रेटर को बहुत कम लैंग्वेजेस यूज़ करती हैं। जैसे हमारी पुरानी लैंग्वेज थी जी डब्ल्यू बेसिक, तो जो इंटरप्रेटर है वो जी डब्ल्यू बेसिक यूज़ करती थी। लेकिन जो हमारी लैंग्वेजेस है सी, सी प्लस प्लस, इस तरह की जो मॉडर्न लैंग्वेजेस अब और भी आ रही हैं और मौजूद भी हैं, जावा, इस तरह की जो लैंग्वेजेस हैं ये कंपाइलर्स को यूज़ करती हैं, इंटरप्रेटर को नहीं। जो लास्ट पॉइंट है वो ये है कि सोर्स कोड और ऑब्जेक्ट कोड क्या होता है। जी तो सोर्स कोड वो प्रोग्राम है जो हम हाई लेवल लैंग्वेज में लिखते हैं, वो चाहे सी में हो, सी प्लस प्लस में हो, जावा में हो, पाइथन में हो, वो सारे का सारा कोड सोर्स कोड कहलाता है। ऑब्जेक्ट कोड वो है जो कंपाइलर ट्रांसलेट करने के बाद जनरेट करता है, यानी जो प्रोग्राम हमने कंपाइलर को दिया, कंपाइलर ने एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट कंपाइलर एग्जीक्यूशन का मतलब यह है कि उसने ट्रांसलेट किया, उसके बाद डॉट एग्जी की फाइल जनरेट की, तो ये जो डॉट एग्जी है ये ऑब्जेक्ट कोड है। सोर्स कोड को समझना आसान है क्योंकि इसको हमने लिखा होता है हाई लेवल लैंग्वेज में, तो ये इजी है, इसको समझ सकते हो, एरर्स फाइंड कर सकते हो। ऑब्जेक्ट कोड को समझना मुश्किल है क्योंकि ये मशीन कोड में ट्रांसलेट हो गया होता है, तो इसको हमारे लिए अंडरस्टैंड करना मुश्किल है। जो आज हमने पढ़ा उसमें है जी कंपाइलर से पहले हमने पढ़ा कि लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होता है, तो ट्रांसलेटर का काम है हाई लेवल को लो लेवल के कोड में कन्वर्ट करना। जो कोड आपने हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा है उसको वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा। इसमें तीन तरह के ट्रांसलेटर्स आते हैं, कंपाइलर जो कि सारे के सारे सोर्स कोड को एज ए होल ट्रांसलेट करेगा मशीन कोड में, इंटरप्रेटर जो कि लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करेगा सोर्स कोड को, और असेंबलर जो कि असेंबली लैंग्वेज के कोड को ट्रांसलेट करेगा मशीन लैंग्वेज में। सोर्स कोड वो कोड है जो हाई लेवल में लिखा जाएगा और ऑब्जेक्ट वो कोड है जो कंपाइलर कंपाइल करने के बाद आपको ट्रांसलेशन के बाद आपको जो फाइल देगा डॉट एक्जी वो हमारा ऑब्जेक्ट कोड है।